मोपला, भाग 4। हरिहर शास्त्री भी तपोवन के समान और निर्भय प्रतीत होने वाले ब्राह्मणागार से चल पड़े। उधर कोकिला की सुमधुर कूक गूंज रही थी, गायें रंभा रही थी और साथ ही साथ वेद मंत्रों की पावन ध्वनि की गूंज भी सुनाई दे रही थी। एक स्थान पर दो तीन शास्त्री बड़ी गंभीरता सहित प्रदक्षिणा के समय दोनों पैरों में कितना अंतर होना चाहिए, इस संबंध में स्मृति में कोई सुनिश्चित और स्पष्ट व्यवस्था की गई है अथवा नहीं, इस महत्वपूर्ण विषय पर चर्चा करने में तल्लीन थे। शास्त्री अंततः वहां जा पहुंचे जहां कम्बू खड़ा हुआ था और पर्याप्त दूरी पर खड़े होकर उससे वार्ता करने लगे। कभी कुछ मंद और कभी थोड़ी तेज आवाज में उनकी वार्ता होने लगी। बातचीत करते करते कम्बू ने कहा, आप इस संबंध में कोई शंका न कीजिए महाराज। जिस घर में सुरंग लगाई जाती है उसमें सुरंग लगते ही कोई गड़बड़ दृष्टिगोचर नहीं होती, परंतु यदि उस घर में निश्चित रूप से निवास करने वाले लोगों को कोई व्यक्ति ये कहे कि इस घर में सुरंग लगाए जाने की बात ही गलत है, तो ये एक खोटी बात होगी। किंतु जब घर के नीचे लगी हुई सुरंग में सहसा ही विस्फोट होता है, तभी उस घर में निवास करने वालों को सत्य का साक्षात्कार हो जाता है और उस समय सुरंग लगाए जाने की बात को गलत कहने वाले के भुलावा डालने वाले प्रपंच का पता लगता है। आज आपकी ब्राह्मण बस्ती की स्थिति भी ऐसी ही है। उस मौलवी ने मुझे कई बार कहा है कि तुम्हें व तुम्हारे थिया बंधु बांधवों को उस मार्ग से भी अनिष्ट होने की आशंका से जाने नहीं दिया जाता जिस पर कुत्ते स्वच्छंद घूमते हैं। यदि इन्हीं ब्राह्मण और क्षत्रियों की पुत्रियों को लाकर उन्हें तुम्हारे साथ न रख दूं तो मैं मौलवी नहीं। जो भी थिया आज मुसलमान बनेंगे तथा शीघ्र ही होने वाले विद्रोह में भाग लेंगे, उनमें से प्रत्येक को उसकी मनपसंद ब्राह्मण कन्या एक मास की अवधि के भीतर ही सौंप दी जाएगी। महाराज, क्रोध न कीजिए। मलाबार में आज यूं तो कोई गड़बड़ नहीं दिखाई देती। आज आपके इस शांत तपोवन में जहां कोकिला की मधुर तान सुनाई पड़ती है, वहां ही मोपले मुसलमानों द्वारा राक्षसी युद्ध की भयंकर सुरंग बिछाई जा रही है। उस थिया के इस कथन का शास्त्री महोदय पर भी थोड़ा सा प्रभाव हुआ और उन्होंने कुछ चिंतायुक्त आवाज में कहा, उस मौलवी सरीखे दस पांच धर्मोन्मत्त लोगों की मार धाड़ से भयभीत हो जाए, ब्रिटिश राज्य इतना दुर्बल है क्या?
दस पाँच धर्मोन्मत्त मौलवी ही नहीं, किंतु प्रत्येक मोपला इस विद्रोह में शस्त्र धारण कर खिलाफत के लिए उठ खड़ा होगा। इस बात के साथ ही साथ मुझे उस मौलवी ने यह भी बताया है कि अरबस्थान से गोला बारूद समुद्र मार्ग से उनके पास पहुंचेगा और इसके साथ ही साथ अफ़गानिस्तान का अमीर भी पचास साठ हज़ार सैनिकों सहित हिंदुस्तान पर आक्रमण करने वाला है। हमारे विद्रोह करने में अभी कुछ देर है। हम जो ही करेंगे उसके तीन मास के उपरांत ही तुर्कस्थान का ध्वज फहराते हुए अनवर बेग भी हमसे आकर मिलने वाला है। ये बात वो मौलवी मुझसे बारंबार कहता है। ये अनवर बेग कौन है? वो तुर्क है और उसे हिंदुस्तान के मुसलमान, संपूर्ण विश्व के मुसलमानों को स्वतंत्र करने के लिए जन्म ग्रहण करने वाला ईश्वरीय वीर समझते हैं। अरे, किंतु यदि वो अनवर तुर्क है तो ये तो बताओ कि वो इन मोपलों का कौन लगता है? ये मोपले तो हम हिंदुओं के वंशज है ना? महाराज, आप भूल कर रहे हैं। वे तो अपने आप को अरबस्थान के मोहम्मद के कुर्रेशी वंश का समझने लगे हैं। एक बार अरबी अथवा किसी कुर्रेशी द्वारा तो हिंदू के प्रति किसी ममत्व भावना का प्रदर्शन किया जाना संभव है। परंतु ये मोपले हम हिंदुओं के ही वंशज, हिंदुओं के प्रति उतनी ममता का प्रदर्शन नहीं करेंगे। दस पंद्रह वर्ष पूर्व भी एक बार मोपलों ने दंगा किया था। क्या उन दिनों उन्होंने अरनाड तालुका में अनेक हिंदुओं को बलात् मुसलमान नहीं बनाया था? क्या उन्होंने मुसलमान न होने वालों की हत्याएँ नहीं की थी? उस समय का आपको स्मरण होगा ही। क्या कहते हो? वो दंगा करने वाले ये मोपले ही थे? किसी मर्मभेदक जानकारी के उपलब्ध होने पर मानव मन में चिंता का उद्भव होना स्वाभाविक ही है। अतः शास्त्री महोदय भी चिंतामग्न हो गए। यूँ तो उस दंगे में क्या कुछ हुआ था इसका विचार भी कुट्टम ग्रामवासी ब्राह्मणों तथा अन्य हिंदुओं ने कभी नहीं किया था, क्योंकि ये घटना उनके ग्राम में नहीं हुई थी और दूसरे ग्राम में क्या होता है, उसके संबंध में विचार करने की सजगता यदि हिंदू समाज में होती तो वो दुर्दिन ही क्यों उपस्थित होता? किंतु हरिहर शास्त्री को इस दंगे की इतनी तीव्र स्मृति हो आने का कारण भी इतना ही तीव्र था। वो कारण ये था कि उनकी अपनी नानी को उस दंगे के समय पास के ग्राम के मुसलमानों ने उनके घर से उठाकर बलात् एक वर्ष तक एक मुसलमान के घर में रखा था और अंततः उस साध्वी ने अन्न जल का परित्याग कर अपने प्राण समर्पित कर दिए थे। ये स्मृति आते ही उसके साथ मोपलों ने क्या किया था, शास्त्री महोदय के हृदय पर एक तीव्र आघात सा लगा।
कम्बु थिय्या ने जो कुछ कहा था, उससे उनके मन पर भयंकर आघात लगा था। किंतु वे पुनः विचारने लगे और बोले, क्या कहते हो? ये मोपले पुनः उपद्रव करने वाले हैं। किंतु क्यों भाई? अपने इस कुट्टम ग्राम में तो कभी ऐसा नहीं हुआ। उसका कारण भी है और वो ये, इस ग्राम में मोपलों के पाँच छह ही तो घर है और फिर ये तो है भी निर्धन, साथ ही यह धर्मांध भी तो नहीं। ये अपने ही ग्राम के अस्पृश्य हिंदुओं के तो वंशज है। जो कुछ होगा वो तो अरनाड तालुका में होगा, अपने ग्राम में तो ऐसा कोई खतरा दिखाई नहीं देता। महाराज, क्या कहा? इस ग्राम पर कोई संकट नहीं आएगा? क्यों नहीं? हिंदू अस्पृश्यों के ही वंशज जो चार पाँच मोपला कुटुंब आपको गरीब दिखाई देते हैं, उन्हीं के साथ वो मौलवी भी है ना? वही मौलवी जिसने मुझे तथा मुसलमान होने की इच्छा रखने वाले प्रत्येक थिय्या को उसकी मनपसंद ब्राह्मण व नायर कन्या अर्पित करने की घोषणा की है। इस बार सभी मोपले एक साथ ही विद्रोह आरंभ करने वाले हैं। यदि यह मान भी लिया जाए कि अरनाड तालुका में निवास करने वाले हिंदुओं के समक्ष भले ही भयंकर संकट उपस्थित हो जाए, किंतु आपके इस कुट्टम ग्राम में शांति ही बनी रहती। तो भी सोचिए कि क्या अरनाड तालुका के हिंदुओं के समक्ष उपस्थित होने वाले भयंकर संकट में हम भागीदार नहीं बनेंगे? उनकी स्त्रियों और बच्चों पर जो संकट आएगा, वो संकट अपने ही परिवार पर आया है, क्या ऐसा समझकर आप उनकी सहायतार्थ नहीं दौड़ेंगे? क्या वहाँ के हिंदुओं की बहनें आपकी बहनें नहीं हैं? क्या उनके देवालय आपके देवालय नहीं है? यदि उनका नाश हुआ तो भी तो अपना ही नाश होगा। जहाँ सर्व हिंदू जाति के सुख दुख का प्रश्न है, वहाँ तो हमें पेशावर से अस्पृश्य बस्ती के हिंदू की झोपड़ी को रामेश्वरम नगर की सीमा तक स्थित हिंदू घर के समान ही समझना चाहिए। क्या आज अरनाड के हिंदू पर आया संकट कुट्टम के लोगों के लिए संकट नहीं होगा? ये बात जब कोई मुसलमान कहता है कि अरनाड के मुसलमानों ने तुम हिंदुओं की पुत्रियों का अपहरण किया है, तुम्हारी मूर्तियाँ भ्रष्ट की है, तो क्या हमारे मुख पर लज्जा से कालिमा नहीं पुज जाती? वस्तुतः वो हमारे मुख पर जड़ा गया तमाचा है। किंतु ये सब बातें छोड़िए, मुझे क्षमा करना, मैं आपको स्पष्ट शब्दों में कह देना चाहता हूँ। मुझे निष्ठुर कर्तव्य के कारण ये कठोर बात कहने पर विवश होना पड़ रहा है कि एकाध कांचनलता के समान मोहक तथा प्राणों सरीखी प्रिय ऐसी जो आपकी कन्या अभी पुष्प वाटिका से आपके घर की ओर गई है, महाराज, उसके पवित्र सम्मान और जीवन की होली न जलने पाए। यदि आपकी ऐसी इच्छा हो तो आप समय रहते सावधान हो जाइए।
लेखक स्वातंत्र्यवीर सावरकर, वाचिका गीता उपासनी, प्रायोजक आचार्य जितेंद्र जी, ध्वनिमुद्रण Malhar productions private limited, Pune.